प्रभीय सुम्सी के मदर और जलाली नामे सबी मसी भाई बेनों को मेरी तरफ से जैम सी की मैं आपकी पासर रेखा आए हम सुबा की प्राहत नामे एक अठ्थ होते हैं खुदावंद के नाम को महमा देते हैं क्योंकि यही भला है खुदावंद के प्यारे लोगों जो दिन की शुरवाद हम खुदावंद के यही यही के नाम से करेंगे क्योंना दिन हमारा अच्छे से गुजरेगा तो आए हम दिन की शुरवाद प्रभीय यही के नाम से करते हैं हम मुनश्यों को रचनी वाले परमिश्वर हम अपका थैंक्स करते हैं आज की सुंदर सुबा के लिए आज की आने वाले दिन के लिए प्रभुची हम अपका थैंक्स कर दे खुदा पिता परमिश्वर बाबेड़ा पवितरी आत्मा हम धन्यवात करते कि आपने हमें बीते समय में संभाला और पिता परमिश्वर हमें बहुत सरी आशिश और बहुत सरी बर्कत दी खुदा हम आशा करते हैं खुदावन आज का जो भी दिन होगा खुदा वो पिछले दिनों की तरह पिता परमेश्वर और बलेस होगा प्रभी येश्यू तेरे नाम में पिता परमेश्वर हमें कठे होकर खुदावन एक मन होकर एक चिता होकर हम प्रातना करने के लिए खुदावन तेरे पास आते हैं खुदावन और अपने सिरो को प्रभू जुकाते हैं तेरे चरनों में अपने मनों को प्रभु परमेश्वर हम दीन करते हैं खोदावन पिता परमेश्वर और तेरी महमा करते हुए तेरे आंगरों में हम परवेश करते हैं खोदावन प्रभु तो ही महमा की योग तो ही आदर की योग परमेश्वर है पिता परमेश्वर इसलिए हम तेरी महमा करत तेरी करना के लिए तेरी द्या के लिए पिता परमेश्वर पिता परमेश्वर तेरे वचन में लिखा बजन सैता 107 में पिता परमेश्य खुदावन वे अपने वचन के दुआरा उनको चंगा करता और जिस घड़े में वे पड़े हैं उससे निकालता हैं लोग यहवा की करन के कारण और अच्छ कामों के कारण जो मनुश के लिए करता है उसे का धनिवात करे। परमीश्र की वचन में लिख्ध है फ्रीया भाय बैनों खुदावन कहता यह उसको चंगा करता है जिस पर गड़े में पड़े होते उसे निकालता परमीश्र के अपना वचन भेज़ कर, आज आपको परमेश वचन भेज़ कर, आज को चंगा कर रहा है आपको, जिस घड़े में आप पड़े हुए है, हो सकता वो घड़ा, आपकी बिमारी का, आपकी इलाचारी का, आपने घर के कलेशों का, यहां फरनाशनली ट्रबल का वो घड़ा हो सकता, आपको ल परमेश्र का वचन के द्वारा उनको चंगा करता है परमेश्र कहता है कि मैं अपने वचन के द्वारा वचन क्या कहते हैं वचन कहते हैं खुदावंत के कोड़े खाने से हम चंग हो जगे हैं यह समसी के लहू बहाने से हमने शिफा पा लिया पीता परमेश्र के वचनों पर अध्यान लगाईए, मनन करिए, कि परमिश्र कहता है, कि मैंने अपना लहू तुमारे लिए बहाया, तो आपके गुनाहों के लिए, आपके पापों के लिए, आपको शिफा देने के लिए, आपको बिमारियों से रियाग करने के लिए, आपके बोज को दूब करने के लिए, मैंने अपने आपको पर ताड़ना सी मैंने अपना बलड बहाया आप सबी के लिए जितने लोग खुदावंद के इस पाक बलड पर विश्वास करते हैं और विश्वास करते कि वो अपना वचन भेज कर वो सबको चंगा करता है और जो किस गड़े में पड़े होते हैं वो कर्ज का गड़ा हो सकता है वो शिर्मिंदगी हो सकती है बिमारी हो सकती है हो सकता है घर में कलेश हो सकता है कि आप बहुत पड़े लिखियो और आप जीवन में सफलता को नहीं देख पारें ये प्रिये भाई बैनो एक आपके जी देना इसी तरह मेरा परमिश्र आपके सुर्मिंदी के गड़े के उपर वो मिट्टी डालेगा वो अपना लहू डालेगा वो आपके शर्मिंदी को ठक देगा वो आपको आदर देगा वो आपको सम्मान देगा कि जाहे कोई आने जाना वाला हो वो तुझे आपको देखे और के दुआरा महमा होगी आपके दुआरा प्रभू के नाम को जलाल मिलेगा ऐसले प्रिया भाइबनों परमिश्र कहता है अपने वचन के दुआरा उनको चंगा करता और जिस घड़े में पड़े उसके उसे निकालता है आज मेरा परमिश्र आप चाहें बहुत बुरे हालातों हैं दुख तकलिफों परिशानियों में पड़े हो चिंता है कि आज क्या होगा आप एक्जैम में जाने वाले हो जा किसी काम के लिए जाने वाले हो आप प्रॉपटी के लिए जाने वाले हो किसी भी काम के लिए और आप सोचते हो मेरे पास तो कुछ भी नहीं है मेरा क्या मुझे शर्मिंदी इनन जहिलने पड़ जे उन लोगों के सामने जिंके सामने में जैने में रहों तो परिमिषञ आपको कहता हैं जिस गड़े में वे पड़े हैं उसे मैं निकालता हूं इस फ़क Daar जिस चनथा जिस बोजमें तो पड़ा प्रभु ने अभी तक आपको जितने भी काम किये उसका वर्णन करना, लोगों के सामने बताना कि प्रभु ये सुमसी सब कुछ करने की ताक को तोर सामर्दरता है, परमेश्य है जो छुडाता है, परमेश्य है जो अजाद करता है, अगर आप ऐसे महमा करती हूँ, करना मही यहावर राफा हूँ जो छू कर सबको चंगा करता हूँ मैं ही अजाद करने वाला परमेशुर में सिस्वा कोई दूसरा परमेशुर नहीं है पिता परमेशुर खोदावन मैं इन सब भाई भेनों को जितने तेरे आगे सिर्जुकाई खड़े कोदावन जुतने परशानी में लचारी में गरीबी में पिता परमेशुर समय बता रहे हैं खोदावन और पिता परमेशुर खोदा तुसे मांग रहे हैं कि पिता हमारी शर्मिंदी के गदूर कर पिता परमेश हो जिस गड़े में हम पड़े हैं हमें निकाल तो पिता आज निकाला अपने वचन के उनसार जैसे तेरे वचन में लिखा वे अपने वचन के दुआरा उनको चंगा करता हो जिस गड़े में वे पड़े ह उसे निकालता है प्रभुची आज़े वचन के दुवारा कि तेरे कोड़े खान से चंगे हो चुके है आज़े अज़ाद होने पाए यह फ्री होने पाए अपनी बिमारियां से और प्रभुची इस गड़े में पड़े हैं करज के नीचे है शर्मिंद के जीवन काम कर रही है काम नी बन रहे है यह पिता परमिशे एक उनक गड़ा है प्रभुची इस गड़े में आप इनने निकाल लिए इने प्रभुची आप इनकी बिन्ती को सुना है यह मेरा विश्वास कहता है कि जब यह मांग रे प्रभु आपने को दे रहे हो आप बड़ी गवाईयों के साथ इनको खड़ा कर रहे हो पिता परमेश्वा मैं आपका थैंक्स करते हूँ कि आपने मेरी बिंती को सुना आपने मेरी प्रात्ना को सुना आपने भाय भेनों की प्राहतना को बिंती को सुना प्रभुजी हम देने बात करते हैं आने वाले गवाईं के लिए जितने इनके जीवन में काम रहे हैं मैं सारी में हमा प्रभु तेरे नाम को देती हो सारा इज्जे सरा जला तेरे नाम को देती है आज का दिन प्रभु परमेश्वर इनका ऐसे ब बोलिए आमें आमें प्रिये भाई बैनों आप ब्लेसो आप सुपर ब्लेसो युश्य के नाम से अगर सेवकाई का हिस्सा बनना चाहते हैं ये गूगल पे दान नमबर है इस पर आप हमें दान भी बेश सकते हैं प्रभू आपको आशित करें ब्लेस करें